नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Jain Lipi Stenography में। दोस्तों आज की जो डिक्टेशन रहेगी सौ शब्द प्रति मिनट की स्पीड से होगी और इसकी पीडीएफ जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। स्टार्ट करते हैं। डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। परीक्षा और प्रश्न पत्र परीक्षार्थी की योग्यता की कसौटी है। प्रश्न पत्र को सही हल करने वाला व्यक्ति सफल माना जाता है और प्रश्न पत्र को हल न कर सकने वाला अयोग्य अथवा असफल घोषित कर दिया जाता है। वास्तव में अनेक बार तो यह भी देखा जाता है कि एक साधारण योग्यता का व्यक्ति अपने अनुकूल प्रश्न पूछे जाने के कारण प्रश्न पत्र को पूरी तरह हल कर लेता है और एक अत्यंत योग्य व्यक्ति उसी प्रश्न पत्र को हल नहीं कर पाता या आंशिक रूप से हल कर पाता है। यही कारण है कि परीक्षा और प्रश्न पत्र का सामना करते हुए सब परीक्षार्थी घबराते हैं। अपनी घबराहट को दूर करने तथा अपने अंदर आत्मविश्वास का भाव पैदा करने के लिए प्राय परीक्षार्थी, चाहे वे स्कूल कॉलेज के विद्यार्थी हों और चाहे किसी प्रतियोगितात्मक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले, परीक्षा से पहले पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र अवश्य देखते हैं। परीक्षा की तैयारी में लगे हुए परीक्षार्थी पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र देख रहे थे। उन्हें एक प्रश्न बहुत कठिन मालूम हुआ। वे उसकी आलोचना करने लगे और गालियाँ देने लगे। एक परीक्षार्थी ने प्रश्न पत्र को उठाकर फेंक दिया। कुछ परीक्षार्थी फिर पढ़ने में लग गए। तभी उस दिशा से जिधर प्रश्न पत्र फेंका गया था, आवाज़ सुनाई देने लगी। परीक्षार्थी ने देखा, मालूम हुआ जैसे प्रश्न पत्र कुछ कह रहा है।
वे ध्यान से सुनने लगे। प्रश्न पत्र कह रहा था, प्यारे परीक्षार्थियों, कितना आश्चर्य है कि कठिन होने के कारण तुम मुझे गालियाँ दे रहे हो। जरा सोचो, इसमें मेरा क्या दोष है? मैं तो वही हूँ जो परीक्षक ने बना दिया था। तब तुम मेरे बजाय परीक्षक को क्यों नहीं कोसते? शायद तुम मेरी कहानी सुनकर आगे इस बात का ध्यान रख सको, इसलिए मैं तुम्हें अपनी आत्मकथा सुनाता हूँ। मुझे डीएवी कॉलेज देहरादून के प्रोफेसर गणेश वर्मा शास्त्री ने बनाया था। उन्होंने पहला मेरा एक खाका सा बनाया, एक कागज़ पर बीसियों प्रश्न लिखे, फिर उनमें अनेक बार संशोधन किए। सचमुच मैं भी उस समय परीक्षक के लिए सिरदर्द बना हुआ था। अंत में मेरी रूपरेखा तैयार हो गई और मुझे एक साफ कागज़ पर सुंदरता के साथ लिखा गया। तब मुझे रजिस्टर्ड डाक से यूनिवर्सिटी में भेजा गया और वहाँ से मैं प्रेस में पहुँचा। वहाँ मेरे अन्य साथी भी विद्यमान थे। हमें पाकर प्रेस के कर्मचारी बहुत गर्व का अनुभव कर रहे थे। वे सोचते थे कि यदि वे हमारे प्रश्नों को बाहर बता दें अर्थात आउट कर दें तो हजारों विद्यार्थियों की किस्मत बदल सकती है और वे भी बहुत सा धन पा सकते हैं। किंतु उन्होंने ऐसा नहीं किया, कारण वे इसे पाप समझते थे। प्रेस में मुझे अन्य साथियों सहित बड़ी सावधानी एवं गोपनीयता के साथ रखा गया। यही मेरे जीवन की सबसे बड़ी विशेषता है कि परीक्षा के दिन से पहले तक मुझे सर्वथा गुप्त रखा जाता है। मेरे संबंध में पूरी जानकारी मेरा निर्माण करने वाले परीक्षक के अतिरिक्त और किसी को नहीं होती। जिस प्रेस में हमें छापा जाता है उसके कर्मचारियों को इस बात के लिए वचनबद्ध किया जाता है कि वे मेरे बारे में कोई बात बाहर नहीं निकलने देंगे। प्रेस में मैंने एक और बात अनुभव की।
और वह यह कि मुझे मुद्रित रूप देते हुए भी बहुत सावधानी बरती गई। दो व्यक्तियों ने मेरी प्रूफ की त्रुटियाँ दूर की। ये दोनों यही कहते थे कि प्रश्न पत्र में कोई अशुद्धि नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि प्रश्न पत्र की एक अशुद्धि सहस्त्रों परीक्षार्थियों का अहित कर सकती है। अब मैं छपकर तैयार हो गया था। मेरे साथ मेरे ही जैसे हजारों साथी और भी तैयार किए गए। हमें बंडलों में बांधकर फिर यूनिवर्सिटी भेज दिया गया, जहां से हम समय पर परीक्षा केंद्रों में पहुंचाए गए। यहाँ बंद बंडल में पड़े पड़े मेरा दम घुट रहा था। एक दिन हमारे बंडल खुलने की बारी आई और मेरी खुशी का ठिकाना न रहा। जब परीक्षा भवन के व्यवस्थापक ने निरीक्षकों के सामने हमारा बंडल खोला तो बहुत दिनों के बाद मुझे खुली हवा में सांस लेने का अवसर मिला। मैंने इसके लिए भगवान को धन्यवाद दिया। अब हमें विद्यार्थियों में बांटा जाने लगा। आपस में बिछुड़ने का हमें बड़ा दुख हो रहा था, किंतु हम कर भी क्या सकते थे। मैं एक मंत्री महोदय की सुपुत्री के हाथ में गया। भाग्य की बात है कि वह लड़की उन्हीं प्रश्नों को तैयार करके आई थी जो परीक्षक ने पूछे थे। लड़की ने मुझे पढ़ा। वह मारे खुशी के झूम उठी। उसने मुझे चूमा और माथे से लगाया। मन ही मन वह मेरी खूब प्रशंसा कर रही थी। विद्यार्थियों, अब शायद तुम सोच रहे होंगे कि अब भी प्रश्न पत्र क्यों नहीं बन गए, किंतु ऐसा नहीं सोचना चाहिए। यह तो भाग्य की बात है। मेरे दूसरे साथी जो उन परीक्षार्थियों के हाथ में गए जिनकी तैयारी नहीं थी और प्रश्न पत्र को कठिन समझ रहे थे, उनके साथ क्या बीती होगी, इसका भी अनुमान करो। उनमें से कुछ को तो खूब निरादर का सामना करना पड़ा होगा, गालियाँ सुननी पड़ी होंगी और कुछ तो शायद टुकड़े टुकड़े करके फाड़ डाले गए होंगे।
सोचो जिनकी यह दशा हुई होगी उन्हें कितना दुख हुआ होगा। हाँ, तो उक्त लड़की ने खुशी खुशी सारे प्रश्नों के उत्तर लिखे। समय समाप्त होने पर परीक्षा भवन से बाहर आई और उछलती कूदती घर पहुंची। आज वह खुशी के मारे पागल हो रही थी। उसके ट्यूटर ने भी जब उसका प्रश्न पत्र देखा तो वे भी प्रसन्न हुए। लड़की ने एक बार फिर मेरा गुणगान किया और पुस्तकों में रख दिया। प्यारे विद्यार्थियों, पुस्तकों के ढेर में से आज मैं तुम्हारे हाथ लगा और अपमानित हुआ। आगे भी मुझे मान और अपमान मिलते रहेंगे, किंतु मैं समझता हूँ कि मेरा मान अपमान मेरी अपेक्षा परीक्षार्थी के ज्ञान पर अधिक निर्भर रहता है। स्टॉप।